डियर स्टूडेंट, आज हम लोग reasoning का नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है coding decoding, यानी जिसको संकेतबद्धता या कूटलेखन, विकूटलेखन के नाम से जानते हैं। Coding decoding बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है reasoning का। ये SSC एग्जाम में तो बहुत पूछा जाता है, बाकी जो एग्जाम है UPSC हुआ, BPSC हुआ, BSSC हुआ, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, चाहे RAILWAY हो, NDA हो, एयरफोर्स हो, सब में मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। Coding decoding का जितना भी रूल है, पहले हम आपको रूल समझाएंगे स्टेप बाय स्टेप, और उसके बाद इसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वह क्वेश्चन बताएंगे। फर्स्ट रूल <clears throat> फर्स्ट रूल है कोडिंग का, किसी अक्षर, शब्द, वाक्य को सांकेतिक भाषा में लिखने की प्रक्रिया को कोडिंग करते हैं।
तो देखते हैं।
उस अक्षर भी यानी लेटर भी हो सकता है, वर्ड यानी शब्द भी हो सकता है और सेंटेंस भी हो सकता है। तो आगे जब क्वेश्चन बताएंगे coding decoding का, तो उसमें देखेंगे लेटर भी मिल सकते हैं, वर्ड भी मिल सकते हैं और सेंटेंस भी मिल सकते हैं। जैसे मान लीजिए राइट है, राइट को आप जी एच आर टी आई भी लिख सकते हैं, पब्लिक को U P L B C I लिख सकते हैं। तो इसको बोलते हैं कोडिंग, यानी राइट का जो कोड है वह जी एच आर टी आई है, पब्लिक का जो कोड है U P L B C I है, और कोडिंग को ना हिंदी में कूटलेखन कहा जाता है। उसके बाद देखते हैं डिकोडिंग को। किसी सांकेतिक भाषा में लिखे अक्षर, शब्द या वाक्य, वाक्य भी हो सकता है, को वास्तविक अर्थ में परिवर्तित करने की प्रक्रिया डिकोडिंग कहलाती है। ठीक है, अब coding decoding में जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है <clears throat> वह आपको इंग्लिश के जो लेटर्स हैं ए से लेके जेड तक सबके नंबर याद होने चाहिए। ठीक है, जैसे ए वन होता है, B two, C three, D four, E five, F six, ऐसे लेकर के ए से लेके अगर जेड तक लिखते हैं तो एक से लेके छब्बीस तक इनके पोजीशन आते हैं। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। अगर आपको याद हो गया तो coding decoding आप लोग मात्र दो से तीन सेकेंड में सॉल्व कर देंगे। अब बच्चों को बहुत परेशानी होती है याद करने में, कैसे याद करेंगे, तो इसके लिए आपको हम ट्रिक बता रहे हैं। एक ट्रिक है EJOTY। EJOTY छोटा सा लेटर है, ये तो छोटा सा वर्ड है, ये तो याद रख सकते हैं। EJOTY, E J O T Y, तो EJOTY में पाँच लेटर हैं, E J O T Y. देखेंगे ई और जे के बीच चार बॉक्स खाली है, यानी EJOTY में प्रत्येक जो अक्षर होते हैं उसके बीच चार अक्षर का अंतर होता है। तो यहाँ EJOTY का पोजीशन क्या है, ई फाइव, जे का टेन, ओ का फिफ्टीन, टी का ट्वेंटी, वाई का ट्वेंटी फाइव। तो ये क्या है, फाइव का टेबल है, five, ten, fifteen, twenty, twenty five, ठीक है। अब EJOTY के जो इधर पहले का जो लेटर है आप उसको आसानी से पहचान सकते हैं। ई और जे के बीच में चार बॉक्स खाली है, तो ई के बाद एफ आएगा, E F G H I J, और ये जे याद है और ओ याद है तो इसके बीच के चार लेटर आएंगे। तो ऐसे करके आप इसको आसानी से समझ सकते हैं EJOTY, है ना। और EJOTY में ई का फाइव, जे का टेन, ओ का फिफ्टीन, टी का ट्वेंटी और वाई का ट्वेंटी फाइव होता है। और पर EJOTY में जितने भी अक्षर हैं पाँच ही हैं, इसके बीच चार चार लेटर का अंतर है, ये आपको याद रखना है। अब एग्जाम्पल हम समझाएंगे, पहले रूल बता देते हैं उसके बाद। या इसको अगर EJOTY से नहीं समझ पा रहे हैं तो एक वर्ड है सफिलोरक्स, सफिलोरक्स से भी आप याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं। C F I L O R U X, तो यहाँ लिखा गया है C F I L O R U X. तो सी का थ्री होता है, एफ का सिक्स, आई का नाइन, एल का ट्वेल्व, ओ का फिफ्टीन, are का एटीन, you का ट्वेंटी वन और एक्स का ट्वेंटी फोर। तो यहाँ देखेंगे ये थ्री का टेबल है, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। थ्री का टेबल है। अब इसके बीच में देखेंगे दो दो का गैप है, यानी सी और एफ के बीच में दो लेटर आएंगे, सी के बाद डी और ई, एफ और आई के बीच में दो लेटर आएंगे। तो इसको आप आसानी से समझ सकते हैं। तो अगर ये पोजीशन याद है, इसको अच्छा से आप समझ जाते हैं तो coding decoding का सवाल बनाना बहुत इजी हो जाएगा और बहुत कम समय में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। सफिलोरक्स अक्षर समूह के प्रत्येक अक्षर के बीच दो का अंतर होता है, जैसे आप लोग बताया गया कि सी और एफ के बीच में दो का अंतर है, एफ और आई के बीच में दो का अंतर है, है आई और एल के बीच में दो का अंतर है, एल और ओ के बीच में दो का अंतर है, यानी बीच के जो दो लेटर आएंगे उसको आप आसानी से समझ सकते हैं। एक एग्जाम्पल बता रहे हैं, किसी सांकेतिक भाषा में वॉच को X B U D I लिखा जाता है तो क्लॉक को क्या लिखा जाएगा। तो इस क्वेश्चन को समझते हैं। आज एक एग्जाम्पल बता रहे हैं। वर्ड दिया है watch, W A T C H, और इससे कोडिंग क्या हुआ है X B U X B U D I. तो यहाँ देखेंगे डब्लू से एक्स है, है ना, और ए से यहाँ बी है, टी से देख सकते हैं यू है, और सी से डी है, और एच से आई है। यानी डब्लू प्लस वन करेंगे तो एक्स आ जाएगा, डब्लू के बाद एक्स आता है ना, ए के बाद यहाँ बी आता है, यहाँ भी प्लस वन है, तो देखेंगे इसमें सब में प्लस वन किया गया है, यानी इसके बाद का लेटर लिखा गया है। डब्लू के बाद एक्स है, ए के बाद बी है, टी के बाद यू है, सी के बाद डी है और एच के बाद आई है। तो सेम यही प्रोसेस आपको इसमें लिखना है क्लॉक को। तो यहाँ लिखते हैं clock, C L O C K. तो सी के बाद क्या आता है, डी, एल के बाद सी के बाद डी और एल के बाद एम, ओ के बाद पी, सी के बाद डी, के के बाद एल। तो ये आ जाएगा सी का डी से, एल का एम से, ओ का पी से और सी का डी से और के का बनेगा एल से। तो वर्ड क्या बनेगा, D M P D L, ये इसका आंसर होगा। <clears throat> तो इस तरीके से Coding Decoding का क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट है लेटर का पोजीशन याद रखना, तो ये वाला मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। CFILORUX से भी समझ सकते हैं, EJOTY से भी समझ सकते हैं। तो इसको आप लोग अभ्यास करेंगे, कागज़ पे पेपर पे लिख करके बार बार इसको लिखिए, देखिए, समझिए। नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे आपको, यहाँ आज बताए हैं अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों का सीधा क्रम, है ना, जैसे सीधे सीधे ए बी सी डी होता है जेड तक, तो 26 तक होते हैं। अब अपोजिट लेटर का जो पोजीशन है वो कैसे समझेंगे, इसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। दोस्तों अगर कंटेंट अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के पास शेयर करेंगे। Thank you for watching.